नमस्कार आदरने प्रधान मंत्री जी मैं निदा राज के सर्वोध्यकन्य विद्याले नमबर टू जाममज्जित में 11 कक्षकी छात्रा हूँ सर मैं आपसे ये प्रशन करना चाहती हूँ कि सर आपके जीवन में किसका सबसे आधिक योगदान रहा है आपके अनुभवों का या आपके शिक्षक होगा बड़ा टिकलिस सवाल है क्योंकि हमें पढ़ाय जाता है कि अनुभव ये सबसे बड़ा सिक्षक है ऐसा कहा जाता है लेकिन मैं ज़रा उसको अलग तरीके से समझाता हूँ अगर आपको सही सिक्षा नहीं मिली है तो अनुभव भी आपको बर्बाद करने का कारण भी बन सकता है या आगे बढ़ने का अऊसरी बन सकता है और इसलिए अनुभव उत्तम सिक्षक है इस स्विकारने के बावजुद्धि में मानता हूँ कि आपकी सिक्षा समस्कार कैसे हुए है उस पर depend करेगा कि आपका अनुभव कैसे कामात है जैसे मान लिजे को एक pickpocketer आप बस में जा रहे हैं और जेब काट लिया पैसे ले गया अभी आपका अनुभव हुआ अगर आपकी सिक्षा सही नहीं है समस्कार सही नहीं तो आपको विचार यह आएगा अच्छा देखो बिना मेहनत वो तो रुप्यी कमा लिया चलिए महबूज रास्ते पर चल पड़ो अगर आपकी सिक्षा अच्छी है समस्कार अच्छ है है तो विचार आएगा अच्छा तो मैं एलेट नहीं रहा मैंने सही ठीकाने पर पैसे रखे नहीं थे मुझे जितना जागूत रहना चाहिए नहीं रख रहा था और उसके गाण मेरे पैसे चले गए तो एक ही चीज़ से दो अनुभव लिए जा सकते हैं लेकि अनुभव लेने का अधार वो बनता है कि आपकी सिक्षा कैसी हुई है और इसलिए मेरे जीवन में सिक्षा का भी, सिक्षकों का भी, सांसकार का भी उतराई महत्व रहा है जितना मैं अनुभव मैं से अच्छी अच्छी चीज़े पकड़ने लग गया तो मेरे लिए दोनों का उप्योग हुआ है थैंकियो